Okay, now comes another structure जिसमें हमारे पास starting में जो है आर्टिकल के साथ साथ एक adjective भी होता है. तो हमारा sentence हुआ a tall boy drinks sweet milk अब यहां पर addition क्या हो रहा है? यहां पर addition हो रहा है कि हमारे पास article के साथ साथ adjective भी आ रहा है और इसी तरहां हमारे पास जो object की जगापर है वहां पर भी हमारे पास एक adjective आ रहा है और एक हमारे पास noun आ रहा है start उसी तरह से होगा जिसमें हम capital S करते हैं use उसके बाद branching होगी branching भी उसी तरह से होगी noun phrase आएगा word phrase आएगा अब noun phrase जो है वो three branches में divide होगा जिसमें से एक तो as usual determiner के लिए second is for adjective adjective को हम किस तरह शो करते हैं capital A and small d and j और एन पर आ जाता है हमारा noun और verb phrase जो है ये उसी तरह से जाएगा जिसमें हमारे पास verb आएगा और noun phrase आएगा अब हमारा noun phrase यहां पर जैसे पीछे determiner या article आ रहा था तो यहां पर उसकी जगा पर क्या है adjective तो हम उसी तरह से branching करेंगे अब determiner की जगा पर चुंके article है तो article को हम यहां ले आएंगे और adjective जो है वो हमारे पास जो है वो tall है तो वो यहां आजाएगा noun के पहले और अब आजेगा noun और verb जो है चुंके आगे यह कहीं भी divide नहीं हुआ तो यह उसी तरह निचे आजाएगा और जो हमारा adjective है that is sweet and noun is milk तो यह हमारा structure हो गया जिसमें हमारे पास noun phrase में determiner आ रहा है determiner के साथ adjective आ रहा है यहां सिर्फ जो है वो adjective आ रहा है noun से पहले